हाय, क्या आपको भी कभी ऐसे दर्द आता है तो सोचते हैं कि आइस पैक लगाओ कि हॉट पैक लगाओ? इस वीडियो को ज़रूर देखिए क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको कब आइस पैक और हॉट पैक का यूज़ कर सकते हो। सबसे पहले हमें समझना होगा इंजरी के स्टेजेस के बारे में। फर्स्ट स्टेज होता है एक्यूट स्टेज। जो फर्स्ट 48 आवर्स होते हैं इंजरी के, वो एक्यूट स्टेज में आते हैं। उसके अंदर उस जगह पे स्वेलिंग हो जाती है, रेडनेस होती है, वो लोकल टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है क्योंकि वहाँ पे ब्लड फ्लो बहुत ही बढ़ जाता है और पेन भी बहुत हो रहा होता है। तो इस स्टेज में हम लगाएंगे आइस पैक क्योंकि हमें स्वेलिंग को कम करना है। सेकंड आता है सब एक्यूट स्टेज, जो इंजरी के 3 से 7 दिन होते हैं। उसके अंदर आपकी स्वेलिंग कम हो जाती है या फिर एकदम से ही चली जाती है अगर माइल्ड आपकी इंजरी होगी तो। तो अगर आपको वहाँ पे अभी भी स्वेलिंग है तो आप आइसिंग ही करें, यानी कि आइस पैक का ही यूज़ करें। अगर आपको वहाँ पे स्वेलिंग नहीं है तो आप माइल्ड हीटिंग से स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद आता है क्रोनिक स्टेज। इंजरी के 10 से 15 दिन के बाद हम उसको क्रोनिक स्टेज बोलते हैं। उसके अंदर स्वेलिंग नहीं होगी लेकिन मसल में पेन होगा, सोरनेस होगी और जो आपके जॉइंट्स होंगे वो भी स्टीफ होंगे। तो उस वक्त हमें हीलिंग की प्रोसेस फास्ट करनी है और उसके लिए हमें यूज़ करना है हॉट पैड। That means हमें वहाँ पे हीटिंग करनी होती है। तो ये हमने जान लिया इंजरी के स्टेजेस के बारे में और कब हॉट पैक लगाना है और कब आइस पैक लगाना है वो भी आपको पता चल गया। लेकिन एक बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, अगर आप एक हेल्दी पर्सन हैं तो आप जैसे मैंने समझाया ऐसे लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको कोई हार्ट डिसीज़ है, अगर वास्कुलर प्रॉब्लम है, स्किन सेंसेशन अल्टर्ड है, डायबिटीज़ है और ब्लड प्रेशर और ये सब कुछ बहुत ही एबनॉर्मल रहता है, फ्लक्चुएट रहता है, तो आपको डॉक्टर का सजेशन लेके ही इसका यूज़ करना है। उसके अलावा आप यूज़ मत करिएगा क्योंकि इससे प्रॉब्लम और भी बढ़ सकती है। अब मैं आपको बताऊंगी कि हॉट पैक और आइस पैक को आपको कितनी देर तक लगाना है और दिन में कितनी बार लगाना है। हॉट पैक को आप 15 से 20 मिनट तक लगा सकते हो और दिन में 3 से 4 बार लगा सकते हो। आइस पैक को आप 10 से 12 मिनट तक लगा सकते हो और दिन में 3 से 4 बार लगा सकते हो। अब आता है कोल्ड पैक और आइस पैक को कैसे यूज़ करें। आपको ऑनलाइन और लोकल स्टोर से आइस पैक इजीली मिल जाएंगे और आप घर पे भी बनाना चाहो तो भी आइस पैक को बना सकते हो। बस एक पॉलीथीन और जिप लॉक बैग ले लीजिए और उसके अंदर पानी भरिए और उसको फ्रीज़ कर दीजिए कपड़े में रैप करके, फिर जहाँ पे भी आपको चोट लगी है वहाँ पे आप यूज़ कर सकते हो। एक बात का हमेशा ध्यान रखना है कि आइस को डायरेक्टली स्किन पे कभी भी नहीं लगाना है, उसको हमेशा कपड़े में रैप करके ही आप लगाएं।
हॉट पैक भी आपको ऑनलाइन और लोकल स्टोर में इजीली मिल जाएंगे। इलेक्ट्रिक हीटिंग पैड जो टेम्परेचर कंट्रोल के साथ आते हैं तो उसको आप डायरेक्टली स्किन पे लगा सकते हो, क्योंकि उसमें आप टेम्परेचर भी कंट्रोल कर सकते हो और उसके ऊपर एक अच्छा सा लेयर भी होता है। अगर आपके पास नहीं है तो आप गर्म पानी से भी हीटिंग कर सकते हैं। तो चलिए मैं फिर से एक बार रिवाइज़ कर देती हूँ कि एक्यूट स्टेज यानी कि फर्स्ट जो 48 आवर्स हो गए उसके अंदर हम आइस पैक लगाएंगे। देन आता है सब एक्यूट स्टेज जो तीन से सात दिन तक होता है, उसके अंदर अगर स्वेलिंग होगी तो हम आइस पैक लगाएंगे, अगर स्वेलिंग नहीं है तो हम वहाँ पे माइल्ड हीटिंग से स्टार्ट करेंगे। देन आता है क्रोनिक स्टेज जो 10 से 15 दिन के बाद होता है, तो उसके अंदर हम हीटिंग ही करेंगे। आई होप कि आज के वीडियो में आपको बहुत ही इन्फॉर्मेशन मिली होगी हॉट पैक और कोल्ड पैक के बारे में। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो वो बेल आइकॉन है उसको हिट करना ना भूलें, क्योंकि जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगी तो वो आपको ज़रूर मिलेगा, आप मिस नहीं करोगे। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care and good bye.